नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर Algo Crab के वीडियो ट्यूटोरियल में। मैं हूं आपका दोस्त परवीन राणा और आज के इस वीडियो में मैं आपको हमारे एक नए प्रोडक्ट के बारे में बताने जा रहा हूं। दोस्तों, प्रोडक्ट का नाम है ALGO BRIDGE और ये बहुत ही इंटरेस्टिंग प्रोडक्ट है। तो मैं आशा करूंगा कि आप वीडियो को लास्ट तक देखें ताकि आपको सारे के सारे फीचर्स समझ में आ पाएँ। मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं कि आप अगर ये वीडियो पूरा देखेंगे तो आपको हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ मैं कह सकता हूं कि ये प्रोडक्ट बहुत ही पसंद आएगा और आप इसको यूज़ करना भी चाहेंगे। तो चलिए दोस्तों, बिना समय गवाए वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले जो व्यूअर्स हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं या वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, मैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज़ सब्सक्राइब का बटन ज़रूर प्रेस कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन भी दबा दीजिए, क्योंकि बेल आइकन दबाने के बाद आपको हमारे नई वीडियो की नोटिफिकेशंस बहुत जल्दी मिलेगी। तो चलिए दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं ALGO BRIDGE को हमने लिखा है trade copier for Indian stock market. तो इसका एक फीचर ये भी है कि आप COPY TRADING कर सकते हैं हमारे प्लेटफॉर्म के थ्रू अपने ही मल्टीपल अकाउंट्स में। मान लीजिए आप ही के पास आपका, आपकी बहन का, आपके भाई का, आपके पिताजी का, माताजी का, सबका ट्रेडिंग अकाउंट है और उस सबको आप ही मैनेज करते हैं, तो आपको अलग-अलग अकाउंट में ट्रेड करने में काफ़ी मुसीबत होगी और उसमें टाइम भी काफ़ी ज़्यादा ज़ाया होता है। लेकिन हमारा जो प्लेटफॉर्म है उसमें आप विद ए सिंगल क्लिक सारे के सारे अकाउंट में ट्रेड प्लेस कर सकते हैं। और यही नहीं कि आप चार या पाँच अकाउंट, आप चालीस, पचास, सौ, डेढ़ सौ, पाँच सौ, हज़ार जितने मर्जी अकाउंट्स में ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं, जो कि विदाउट एनी डिले जाएगा। ठीक है, तो वो मैं आपको आगे करके भी दिखाऊंगा चीज़ें कि किस तरीके से। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि ये जो प्लेटफॉर्म है इसमें आपको करना क्या है। सबसे पहले आपको यहाँ पर अकाउंट क्रिएट करना है। तो अकाउंट क्रिएट करने के लिए आपको साइन अप का बटन प्रेस करना है। यहाँ पर कुछ डिटेल्स आएंगी, वो डिटेल्स आपको भरनी है, अपना नाम, अपना ईमेल, अपना मोबाइल नंबर, अपना पासवर्ड जो भी आप क्रिएट करना चाहते हैं वो पासवर्ड क्रिएट करके आप रजिस्टर के बटन पे क्लिक कर सकते हैं। जैसे ही आप रजिस्टर के बटन पे क्लिक करेंगे, आपसे मोबाइल पर ओटीपी आएगा, वो मोबाइल का ओटीपी आपको डालना है और उसके बाद आपका अकाउंट खुल जाता है। तो मैं यहाँ पर लॉगिन कर रहा हूँ। तो लॉगिन करने में मैं यहाँ पर अपना डिटेल्स यूज़ करता हूँ। यहाँ पर अभी मेरा अकाउंट ओपन हो गया और कुछ इस तरीके का मैं डैशबोर्ड आप देख पा रहे होगे कि मुझे यहाँ पे डैशबोर्ड दिख रहा है, जिसमें कि मैं सिंबल्स क्रिएट कर सकता हूँ और चार्ट भी देख सकता हूँ। तो बेसिकली ये सारे काम हम अपने ब्रोकर के अकाउंट पे भी कर सकते हैं। जो आपका ब्रोकर का अकाउंट होता है उसमें और ALGO BRIDGE में क्या फ़र्क है वो मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ। सबसे पहला इम्पॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर ये है कि आप अपने ब्रोकर के अकाउंट पे चार्ट्स भी देख सकते हैं, ट्रेडिंग भी कर सकते हैं, अपना ऑर्डर बुक, ट्रेड बुक सब देख सकते हैं। लेकिन ये जो प्लेटफॉर्म हमने बनाया है ये कंबाइंड है, यहाँ पर आप ट्रेडिंग कर सकते हो, साथ ही साथ एल्गो भी कर सकते हो। यानी कि पहले क्या होता था कि आपको Bridge के लिए अलग जगह टोकन लेना है और ट्रेडिंग करने के लिए अलग टोकन लेना है, ठीक है। यानी कि आपका Bridge अलग जगह चल रहा है और आप मैनुअल ट्रेडिंग भी अलग जगह कर रहे हो। कभी-कभी प्रॉब्लम ये होता है कि आप एक जगह टोकन लेते हो तो दूसरी जगह से टोकन एक्सपायर हो जाता है, फिर मैनुअल ट्रेडिंग करने में प्रॉब्लम आती है। तो इस सब से निजात पाने के लिए हमने प्लेटफॉर्म बनाया जो कि Bridge का भी काम करता है और साथ ही साथ यहाँ पर से आप अपनी पर्सनल ट्रेडिंग भी कर सकते हैं। तो आपको यहाँ पर आके करना क्या होता है, और एक चीज़ और मैं आपको इम्पोर्टेंट बताता हूँ, अगर आप हमारे इस प्लेटफॉर्म पर अकाउंट खोलते हो तो आपको अकाउंट खोलने के बाद इसको यूज़ करने के लिए कोई पैसे नहीं देने हैं, ठीक है। आपको पैसे कुछ चीज़ों के लिए देने हैं, वो मैं आपको आगे बताऊंगा। मेजर चीज़ें जो भी हमारे प्लेटफॉर्म पर है सब फ्री है, आप आके अपना ट्रेडिंग करिए, कुछ भी करिए, इस पर कोई आपको किसी तरीके का एक रुपये का चार्ज नहीं पे करना है, ठीक है। करना क्या होगा, सबसे पहले आपको ऑथेंटिकेशन करना होगा और अपने ब्रोकर को इसके साथ लिंक करना होगा, ठीक है। यहाँ पर मैं मान लीजिए Alice blue का अकाउंट मुझे सबमिट करके जनरेट करना है, तो मैं टोकन को जनरेट करूँगा। जनरेट टोकन करने के बाद आपका यहाँ पर टोकन आपको मिल जाएगा। उसके लिए आपको अपनी ब्रोकर की डिटेल्स जो है, आईडी, पासवर्ड और ये सब, ठीक है। तो यहाँ पर मेरा अकाउंट आ रहा है, अब मैं यहाँ पे अपना पासवर्ड डालता हूँ। इसने ईयर ऑफ बर्थ मांगा और उसके बाद ये टीओटीपी मांग रहा है। टीओटीपी के बारे में हमने ऑलरेडी वीडियो बना रखे हैं कि टीओटीपी कैसे जनरेट करना है। अगर आपके पास टीओटीपी आपने जनरेट नहीं किया है तो आप वीडियो देख कर कर सकते हैं। टीओटीपी गूगल ऑथेंटिकेटर से होता है, गूगल ऑथेंटिकेटर या फिर माइक्रोसॉफ्ट का ऑथेंटिकेटर, कुछ भी आप अपने फ़ोन में इंस्टॉल करके उसके हिसाब से सेटिंग कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं अपना टीओटीपी डाल रहा हूँ और उसके बाद मैं यहाँ पर टोकन ले रहा हूँ। तो अभी ये जब टोकन सक्सेसफुल मिल जाएगा तो ये रीडायरेक्ट करके हमें हमारी वेबसाइट पर ले जाएगा। तो अब हम अपनी वेबसाइट पर आ गए वापस और देखिए आप यहाँ पर आपको दिख रहा है टोकन जनरेटेड बारहवां महीना उनतीस तारीख और तीन बज के सात मिनट के शाम के, ठीक है। तो अब यहाँ पर जब टोकन मिल गया, अब इसके बाद हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर हम अपना ऑर्डर बुक देख सकते हैं, ट्रेड बुक देख सकते हैं, पोजीशंस देख सकते हैं। अभी ये सब खाली है क्योंकि यहाँ पर मैंने कोई ट्रेड नहीं किया। जैसे मान लीजिए मैं यहाँ पे एक ट्रेड करता हूँ, तो जैसे ये मैंने यहाँ पे एक एम आई एस का एक ट्रेड डाला, मैंने प्लेस ऑर्डर किया, अब ये ऑर्डर प्लेस सक्सेसफुली आ गया। अब मैं मार्केट वॉच यहाँ पर जाके ऑर्डर बुक में देखूंगा तो ये दिखा रहा है कि ऑर्डर रिजेक्ट हो गया। रिजेक्ट क्यों हो गया, एक सौ इक्कीस रुपये का अमाउंट चाहिए, इसमें अवेलेबल बैलेंस ज़ीरो है, तो ट्रेड हो गया। लेकिन अब ये आपको ऑर्डर बुक दिख रही है, ट्रेड बुक भी इस तरीके से दिखेगी। पोजीशंस में जो आपकी कोई पोजीशन पड़ी है तो वो आप पोजीशंस भी यहाँ पर देख सकते हो कि मेरी क्या पोजीशन ऑलरेडी पड़ी हुई है, ठीक है। तो अब यहाँ पर आपको ट्रेड करना समझ में आ गया कैसे ट्रेड करना। कोई भी सिंबल आप नया भी क्रिएट करना चाहो आराम से कर सकते हो। जैसे आपने यहाँ पे निफ्टी लिखा तो निफ्टी का ये आ गया तेईस जनवरी का, ठीक है। ये इधर सिंबल आ गया, इसमें भी मैं बाय का अगर ऑर्डर प्लेस करता हूँ तो यहाँ पे मान लो एम आई एस करके मैं बाय प्लेस करता हूँ तो यहाँ पे मेरा ऑर्डर प्लेस हो गया। और मैं अपने ऑर्डर बुक में जाके देख सकता हूँ कि मेरा ऑर्डर किस तरीके से आप दिखा देख रहे हो, यहाँ पे आपको दिख रहा है। आ, ये था आ, सबसे पहला चरण कि जी आप अपने कोई भी काम जो आप करना चाहते हैं, जो आप ब्रोकर के पैनल से करते हैं, जो आप अपने ट्रेडिंग अकाउंट से करते हैं, वो सब यहाँ पर आप मैनुअली कर सकते हैं। अब मैं दिखाता हूँ कि ALGO TRADING अगर आपको करना है तो वो कैसे कर सकते हैं, और उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा कि अगर आपको कॉपियर करना है, TRADE COPY करना है तो उसका क्या प्रोसेस रहेगा, ठीक है। तो अभी यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको जाना है सेटिंग में, ठीक है। सेटिंग में आप देखेंगे यहाँ पर want to automate your strategy, यहाँ पर Bridge के लिए आपको 500 रुपीज़ का पेमेंट करना है मंथली, अगर आप ब्रिजिंग करना चाहते हैं तो, ठीक है। अगर आप ब्रिजिंग नहीं करना चाहते तो आप डायरेक्ट प्लेटफॉर्म को यूज़ कर सकते हैं। ब्रिजिंग करने के लिए हमने यहाँ पर कुछ फ्री बीज दी हुई हैं, जैसे ये फ्री Indicators हैं हमारे प्लेटफॉर्म के साथ यूज़ करने वाले। अभी मैं मान लीजिए मुझे सुपर ट्रेंड यूज़ करना है तो मैंने सुपर ट्रेंड को डाउनलोड कर दिया। अब क्या है, ये MT4 का इंडिकेटर है, यानी कि मेटा ट्रेडर 4 का इंडिकेटर है। तो अब मेटा ट्रेडर 4 के इंडिकेटर को यूज़ करना है हमें, तो हमें मेटा ट्रेडर 4 भी इंस्टॉल करना होगा, ठीक है। अगर आपके पास मेटा ट्रेडर नहीं है तो आप इंस्टॉल कर सकते हैं, या फिर आप हमें हमारे दिए नंबर्स पे कॉल कर सकते हैं, हम इंस्टॉल कर देंगे। Nine thirty to five thirty हम अवेलेबल होते हैं, ठीक है दोस्तों। तो अब यहाँ पे मैं आ गया और ये मैंने सारे चार्ट्स को हटा दिया, और अब मैंने सबसे पहले हमें इसको पेस्ट करना होगा। पेस्ट करने के लिए कैसे जाना है हमें, फाइल में, उसके बाद ओपन डेटा फोल्डर में जाना है, उसके बाद एम क्यू एल फोर में जाना है। मैं दोबारा से दिखा देता हूँ आपको। ये फाइल में गया, ओपन डेटा फोल्डर में गया, उसके बाद एम क्यू एल फोर में गया, उसके बाद Indicators में गया। यहाँ पर आप कोई भी फोल्डर क्रिएट कर सकते हैं, जैसे मैंने ALGO BRIDGE फोल्डर क्रिएट कर रखा है। मैं इसको पेस्ट करूँगा, ये बता रहा है ऑलरेडी अवेलेबल है इंडिकेटर, स्टिल मैंने इसको पेस्ट कर दिया, ठीक है। पेस्ट करने के बाद आपको कोई भी एक चार्ट लगाना है, जैसे निफ्टी की मार्केट अभी चालू है तो यहाँ पर हम निफ्टी लगाया और यहाँ पर हमने टाइम फ्रेम को बहुत फास्ट कर देता हूँ मैं, ताकि आने वाले कुछ टाइम में अगर सिग्नल जनरेट होता है तो उस पर हमें सिग्नल मिल पाए, यानी कि ट्रेड कर पाए हम। और ये सब जो मैं अभी सेटिंग करने जा रहा हूँ दोस्तों, ये सब जो मैं कर रहा हूँ वो नॉर्मल इसलिए है कि आपको मैं ट्रेड करके दिखा पाऊँ। इसका आपको इस तरीके की कोई सेटिंग मतलब करनी नहीं है, मतलब ये बहुत फास्ट पैरामीटर है, इन पे हर दो मिनट में सिग्नल आएगा और ऐसे अगर आप करेंगे तो एक दिन में 500 ट्रेड हो जाएगी और फिर आप कहोगे कि मेरे ज़्यादा ट्रेड हो गए, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने पैरामीटर्स चेंज कर दिए, टाइम इंट्राडे वगैरह लगाया। इन Indicators के पैरामीटर्स के बारे में मैंने ऑलरेडी बताया हुआ, लेकिन फिर भी मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा और मैं आपको बताऊंगा कि ये किस तरीके से काम करते हैं। यहाँ पर सर्वप्रथम आपको एपीआई ट्रेडिंग को ऑन करना और यहाँ पे यूज़र की डालना है। यूज़र की आपको आपके प्लेटफॉर्म से मिलेगी।
ये जो आपका प्लेटफॉर्म है इसमें ऑथेंटिकेशन के सेक्शन में यूज़र की है, ये यूज़र की आपको कॉपी कर लेनी है और ये आपको जाके इंडिकेटर में पेस्ट करनी है। ठीक है, ये मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। अब यहाँ पे ट्रेड्स जो है वो एम आई एस की करनी है हमें, या नॉर्मल की करनी है, सारा आप डाल सकते हो। इंडिकेटर की क्वांटिटी को ट्रू फॉल्स करना है तो इंडिकेटर की क्वांटिटी को ट्रू फॉल्स कर सकते हो। तो जितनी आप क्वांटिटी यहाँ डालोगे उतनी क्वांटिटी ट्रेड में जाएगी। ये भी मैं आपको ब्रीफली बताऊंगा एक इंडिकेटर वीडियो बना के प्रॉपर इसका। फिलहाल मुझे क्या करना है, ये मैंने यहाँ पे कर दिया। अब यहाँ पे हमें ट्रेड का वेट करना है, लेकिन उससे पहले हमें क्या करना होगा, यहाँ पर हमें सिंबल क्रिएट करना है जिसमें ट्रेड करना है। ठीक है, सेटिंग्स में जब आप जाएंगे, Bridge टूल हमने ऑन किया है, फ्यूचर में ऑन किया है, अभी हम सिल्वर माइक्रो में ट्रेड कर रहे हैं, हमें करना है निफ्टी में, तो हम यहाँ पे निफ्टी लिखेंगे। निफ्टी बाईस, ये देखो दिसंबर का उन्नीस हज़ार का कॉन्ट्रैक्ट, उन्नीस हज़ार तो चल नहीं रही अभी, चलिए इसी में करते हैं। ठीक है, ये हमने यहाँ पर ऐड किया, उससे पहले हमें क्वांटिटी में फिफ्टी लिखना होगा और ऐड सिंबल करना होगा। अभी ऐड सिंबल हो गया। अब इस सिंबल में कोई ट्रेड आएगा, मतलब कोई भी निफ्टी का ट्रेड आएगा तो वो इस वाले सिंबल में ट्रेड कर देगा। अभी हम ये आगे देखते हैं किस तरीके से ट्रेड होगा। तो ये हमारा चार्ट है जिसमें कि अभी ये लगा हुआ है और ये चल रहा है। साथ ही साथ मैं आपको सिल्वर माइक्रो के भी चार्ट पे ये लगा के दिखा देता हूँ सेम चीज़। ठीक है, ये क्योंकि सिल्वर का भी हमने सिंबल वहाँ पे लगाया हुआ है, इस सेम सेटिंग को हम यहाँ पे इंडिकेटर लिस्ट पे जाते हैं, डबल क्लिक करते हैं, इसको सेव कर लेते हैं। यहाँ पे अभी हमने इसको सेव कर लिया, यहाँ पे कर देंगे हम ALGO BRIDGE. ठीक है, ALGO BRIDGE करके मैंने इसको सेव कर लिया। अब ये सेव हो गया। अब यही सेम हम अप्लाई कर देंगे अपने दूसरे वाले में। इसमें जाके हम अप्लाई करेंगे। हमको क्या करना है, सुपर ट्रेंड डबल क्लिक करना है, यहाँ पे लोड करना है और लोड करने के बाद ALGO BRIDGE वाला सेट हमने यहाँ पे स्टार्ट कर दिया। ठीक है, स्टार्ट कर दिया। अब इसको टाइम फ्रेम भी हमें चेंज करना है, वन मिनट का टाइम फ्रेम रहेगा। ठीक है, अब देखो सिल्वर में ट्रेड आ गया। अब हम क्या करेंगे, अपने प्लेटफॉर्म पे जाएंगे, यहाँ पर हम देखेंगे ट्रेड इन्फो में, ठीक है, Bridge ट्रेड हिस्ट्री में ये सिल्वर के ट्रेड दिखा रहा है। ये आज की तारीख का ट्रेड है जो अभी हुआ है, अभी आप देख सकते हो। ठीक है, इसमें दिखा रहा है उनतीस तारीख और बारह महीना जो है दिसंबर का। ठीक है, तो ये दिखा रहा है तीन बज के चौदह मिनट पर ट्रेड हो गया। और ऐसे ही अगर आपका निफ्टी में भी कोई ट्रेड आएगा तो वो भी ट्रेड आपका सक्सेसफुली चला जाएगा। तो निफ्टी की ट्रेड करने से पहले वो तो हम देखते रहेंगे अभी साथ ही साथ कि किस तरीके से नया कोई ट्रेड आ रहा है। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन आ रही है कि ब्रोकर कौन है, आपका नॉर्मल क्या मोड है, क्या है ऑप्शन है, क्या है। और ये इस तरीके, अभी देखिए एक और अलर्ट आया ना, ये आया निफ्टी का। ठीक है, अभी हम यहाँ पे गए निफ्टी में, अभी हम यहाँ पर अपने ट्रेड इन्फो को रिफ्रेश करेंगे तो हमें वो भी दिख जाएगा। देखो ठीक है, दिख गया सेल क्वांटिटी 50, सुपर ट्रेंड नॉर्मल, यानी कि इंडिकेटर का भी नाम आ रहा है और ये भी आ रहा है कि एंट्री है या एग्जिट है, वो सब आएगा आपको। एंट्री है, स्टॉप लॉस है, टारगेट है, जो भी है वो यहाँ पे आ जाएगा। साथ साथ अगर आप चाहते हैं कि ये डिटेल ज़्यादा लंबी हो गई, ज़्यादा डेटा आ गया, अभी मुझे इसको क्लियर करना है, आप क्लियर हिस्ट्री पे क्लिक करेंगे, ओके पे क्लिक करेंगे, सारी हिस्ट्री क्लियर हो गई आपकी। ठीक है, अब कोई हिस्ट्री यहाँ पर अवेलेबल नहीं है। ये था कि आप किस तरीके से यहाँ पर ब्रिजिंग के थ्रू कर सकते हैं, कोई भी इंडिकेटर आप लगा सकते हैं। और अगर आप अपने किसी इंडिकेटर पे करना चाहते हैं, आप कहेंगे भी ये वाले जो Indicators आप दे रहे हो ये वाले मुझे मैं नहीं यूज़ करता, मैं अपनी स्ट्रेटजी यूज़ करता हूँ, अपने Indicators यूज़ करता हूँ। तो अगर आपके पास ऑलरेडी Indicators हैं तो हम उनमें भी कॉम्पेटिबिलिटी कर सकते हैं। अगर आप नए से कोई स्ट्रैटेजी बनवाना चाहते हैं, यानी कि आप चाहते हैं कि ऐसी कोई स्ट्रैटेजी मैं खुद बनाऊंगा और आपको बताऊंगा डॉक्यूमेंट बना के, और आप ऐसे उसको कोड कर देते हो, तो जो भी आपके दिमाग में आता है आप वो स्ट्रैटेजी लिख सकते हैं। लिखने के बाद हम उसको कोड करके आपको दे देंगे। उसके लिए वन टाइम हम डेवलपमेंट चार्जेस लेते हैं, वो जो आपको जब हम कोटेशन भेजेंगे तो आपको उसमें सब चार्जेस वगैरह मेंशन होंगे। उससे पहले हमें ये जानना होता है कि भाई कितना काम हमको स्ट्रेटजी में करना होगा, उसके हिसाब से कॉस्टिंग वेरी करती है। ठीक है, तो ये था कि भाई आप अगर मान लो किसी इंडिकेटर से यूज़ करना चाहते हैं, अब इसमें इंडिकेटर कौन से, सुपर ट्रेंड अवेलेबल है, हाफ ट्रेंड अवेलेबल है, मल्टी इंडिकेटर अवेलेबल है, Heikin Ashi on super trend available है, सेमी एल्गो ट्रेडिंग अवेलेबल है और रेंज ब्रेकआउट अवेलेबल है। अगर इनसे करना चाहते हैं तो आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा तीसरा जो कॉन्सेप्ट है उसके बारे में हम बात करेंगे, जो कि है TRADE COPIER, और वो बहुत इंपॉर्टेंट भी है। ठीक है, क्या है कि मान लीजिए आपके पास अपने पाँच छः अकाउंट हैं, या फिर आप एक पोर्टफोलियो मैनेजर और पोर्टफोलियो मैनेज करते हो बहुत सारे लोगों का। ठीक है, अभी यहाँ पर देखिए एक ट्रेड और गया है, उसको भी हम देख लेते हैं। ये देखिए निफ्टी एग्जिट निफ्टी हो गया और उसके बाद बाय निफ्टी हो गया। ठीक है, ये इस तरीके से ट्रेड गए हैं हमारे। तो हम यहाँ पर अगर अपने प्लेटफॉर्म पे आके ट्रेड इन्फो में Bridge ट्रेड हिस्ट्री में जाएंगे तो आपको देख सकते हो। ठीक है, यहाँ पर ये दिखा रहा है कि वाइस वर्सा का एक ट्रेड आया है और उसके बाद एंट्री हो गया सेल का। ठीक है, एग्जिट हुआ फिर सेल हो गया, बाय का जो एग्जिट, सेल का जो एग्जिट था वो एग्जिट हो गया, उसके बाद नया एंट्री बाय का प्लेस हो गया। ठीक है, ये हो गया कंप्लीट। अब मैं जो आपको बता रहा था TRADE COPIER के बारे में, तो दोस्तों कॉपियर में क्या होता है कि आपके पास अपने खुद के ही दस पंद्रह बीस पचास अकाउंट हों या फिर अपने खुद के चार पाँच अकाउंट हों, ये दोनों प्रोस्पेक्टिव हो सकते हैं। अगर आप पोर्टफोलियो मैनेजर हैं तो आपका ज़्यादा अकाउंट भी हो सकते हैं, और अगर आप अपने खुद के फैमिली के अकाउंट यूज़ कर रहे हैं तो भी आपके पास चार पाँच अकाउंट, तीन चार अकाउंट या दोस्तों के अकाउंट हो सकते हैं। तो अगर आपके पास ये सब है तो आप क्या करेंगे, आपको ऑथेंटिकेशन में जाना है और बिकम अ मास्टर पे क्लिक करना है। बिकम अ मास्टर पे क्लिक करने से आपको एक पेमेंट का पेज खुलेगा और उस पेमेंट के पेज में आपको टू थाउजेंड रुपीज़ का पेमेंट करना है। टू थाउजेंड का पेमेंट करने के बाद आपका अकाउंट जो है वो मास्टर के अकाउंट में कन्वर्ट हो जाता है। अब मास्टर के अकाउंट में क्या क्या चीज़ें होती हैं वो मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पर आप देख सकेंगे मैंने ऑथेंटिकेशन किया है, मार्केट वॉच दिख रहा है मुझे, ट्रेड इन्फो दिख रहा है और ब्रोकर पैनल दिख रहा है। लेकिन जब मैं अपना अकाउंट मास्टर के अकाउंट पे ओपन करूँगा तो मैं आपको मास्टर का अकाउंट दिखाता हूँ।
तो ये मास्टर का अकाउंट है। मास्टर के अकाउंट में हमें क्या मिल रहा है? ट्रेड इन्फॉर्मेशन में ट्रेड हिस्ट्री और bridge trade history. Bridge trade history मतलब कि जो हम MT4 के साथ कर रहे हैं, ब्रिजिंग के साथ जो ट्रेड आ रही है वो ब्रिज ट्रेड हिस्ट्री में आएंगी और नॉर्मल जो ट्रेड कर रहे हैं वो ट्रेड हिस्ट्री में आएंगी। ब्रोकर पैनल में आपको ये सारी चीज़ें वहाँ मिल रही थी। यूज़र में एक क्रिएट यूज़र का और एक माई क्लाइंट का ऑप्शन है। क्रिएट यूज़र में आप जो है क्लिक करेंगे और यहाँ पर कोई भी यूज़र क्रिएट कर सकते हैं। उनका नाम डालेंगे, उनका ईमेल डालेंगे, मोबाइल नंबर, पासवर्ड डाल के जब आप सबमिट करेंगे तो वो डिटेल एक आपकी अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। अगर आप यहाँ पर करेक्ट ईमेल डालेंगे, जो क्लाइंट की ईमेल है वो ही डालेंगे और सबमिट करेंगे तो उनके पास एक मेल चला जाएगा। अगर आप चाहते हैं अपनी डिटेल्स ईमेल की या मोबाइल नंबर की सारा कॉन्फिडेंशियल रखना चाहते हैं तो आप अपने हिसाब से कोई भी आईडी पासवर्ड डाल के ईमेल बना यहाँ पर अकाउंट क्रिएट कर सकते हो। वो क्रिएट आपको अपने यूज़र को देनी है और फिर यूज़र क्या करेगा वो मैं आगे आपको बताऊंगा, ठीक है। तो ये है अकाउंट क्रिएट करने का। मास्टर बनने के बाद आपको सबसे पहले अकाउंट क्रिएट करने होते हैं अपने चाइल्ड यूज़र्स के, यानी कि जो आपके ट्रेड्स को कॉपी करेंगे, जो जो आप, आप आपकी करी हुई ट्रेड कॉपी होंगी वो किन के पास होंगी वो सब यहाँ पे होंगे। तो जब उनको एक डिटेल मिलेगा तो वो डिटेल से लॉगिन करेंगे। जैसे मैंने अभी लॉगिन किया था, लॉगिन करके ऑथेंटिकेशन में जाएंगे और यहाँ पर टोकन लेंगे। उनको भी यही काम करना है, ठीक है। टोकन सबको लेना होता है, तो टोकन उनको भी लेना है और आपको भी लेना है। उसके बाद TRADE COPY करने के लिए क्या होता है कि यहाँ पर आप देखेंगे कि माई क्लाइंट्स का एक सेक्शन है, ठीक है। यूज़र इन्फो में माई क्लाइंट्स का सेक्शन है। इसमें मुझे दिखा रहा है कि मेरे कौन-कौन से क्लाइंट हैं और किसका। जैसे यहाँ पर देखो कि यहाँ पर मुझे दिखा रहा है कि मेरा टोकन वैलिड है। डेज लेफ्ट में दिखा रहा है कि माइनस वन डेज लेफ्ट में, यानी कि मैं एक्सपायर हो चुका है इसमें जो लिंकिंग था। उसके लिए आप रिन्यू कर सकते हैं। रिन्यू करने के लिए आपको पर अकाउंट पे कुछ अमाउंट पे करना होता है, वो आप डिस्कस करेंगे हमारी टीम से तो वो आपको प्रॉपर बता देंगे। तो अगर आप मास्टर बनते हैं तो आपको पेमेंट करना होता है सबसे पहला मास्टर बनने का, जो कि टू थाउजेंड रुपीज़ है। उसके बाद जितने भी यूज़र्स का आप TRADE COPY करेंगे वो पर यूज़र पर मंथ का आपको चार्जेस पे करना होता है, ठीक है, वो वेरी करेगा। अब यहाँ पे आपको TRADE COPY करनी है तो आप यहाँ पर सेटिंग में जाएंगे और सेटिंग में जाने के बाद ये सारे के सारे ऑप्शन यहाँ पे दिए हैं कि कौन से सिंबल में ट्रेड करना है, कौन से में नहीं करना है, ठीक है। ये सब आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। और इसमें भी दो चीज़ें हैं, यहाँ पे Bridge का ऑप्शन भी दिया। अगर आप इंडिकेटर से ट्रेड भेज के अपने यूज़र्स की ट्रेड करना चाहते हो तो भी कर सकते हो। Bridge को एनेबल रखना है, यहाँ पे सिंबल क्रिएट करना है और इंडिकेटर वैसे ही लगाना जैसे मैंने MT4 में लगाया था। आपके यूज़र की आपको यहाँ से मिलेगी, ये यूज़र की आपको वहाँ डाल देनी है, तो आपके ट्रेड्स भी होंगे और आपके साथ के लोगों के ट्रेड्स भी होंगे। तो जैसा कि अगर कई बार लोग होते हैं ना जो पीएमएस करते हैं, फिर भी उनके पास कोई स्ट्रैटेजी होती है और स्ट्रैटेजी से करना चाहते हैं, वो मैनुअल नहीं करना चाहते, तो उनके लिए भी ये प्लेटफॉर्म वर्क करेगा। उसके अलावा मैनुअल ट्रेडिंग की बात करता हूँ तो मैनुअल ट्रेडिंग में क्या है कि आपको आप जैसे मेरा एक अकाउंट है वहाँ पर, मैं यहाँ पर दिखा रहा था आपको कि इसमें एक ट्रेड प्लेस करने का ऑप्शन है। तो जब मैं ट्रेड प्लेस करूँगा तो मेरे साथ साथ मेरे साथ के जो लोग हैं जिनका यहाँ पर जैसे मैं अपने ही अकाउंट में आपको दिखाता हूँ, ठीक है। एक अकाउंट में मैंने एल का टोकन लिया, एक अकाउंट में मैं मान लो ज़ीरोधा का टोकन लेता हूँ, ठीक है। ज़ीरोधा का मुझे डिटेल डालना है, मैं डिटेल डालता हूँ। सबमिट करके जनरेट टोकन पे क्लिक करना है, टोकन जनरेट होगा तो वापस से इसी वेबसाइट पर आ जाएगा। तो यहाँ पर जब यूज़र के अकाउंट में आप जाएंगे और ये मास्टर का अकाउंट है, मास्टर के अकाउंट में टोकन मिल गया, हमने जनरेट टोकन पे क्लिक किया, अब ये देखो टोकन वैलिड है। तो जैसे कि मैं बता रहा था आपको कि यहाँ पर मेरा टोकन भी मिल गया, वैलिड हो गया। और जो मैं आपको दिखा रहा था कि माय क्लाइंट्स में मैंने अपना यूज़र का अकाउंट भी खोल दिया और उसको एक्सटेंड भी कर दिया। तो अभी यहाँ पर डे लेफ्ट नाइन दिखा रहा है। तो अब जो भी मैं ट्रेड करूँगा ना इस अकाउंट में, वो मेरे दूसरे अकाउंट में भी हो जाएगी ऑटोमेटिकली, और वो मैं आपको दिखाने वाला हूँ, ठीक है। तो ये दोनों अकाउंट मैंने यहाँ पे अलग अलग जगह पे लगा दिए। अब हमें क्या करना है, अब हमें जाना मार्केट वॉच में। अब मैं ट्रेड करता हूँ मान लीजिए एन टी पी सी में, ठीक है। एन टी पी सी का लगाया मैंने, एम आई एस किया, वन किया और मैंने इसको प्लेस ऑर्डर किया, ठीक है। जैसे प्लेस ऑर्डर हुआ, यहाँ पर लिखा है M I S order is not allowed, ठीक है। तो अभी हम यहाँ पे नॉर्मल ऑर्डर मारते हैं, सी एन सी का दो ऑर्डर प्लेस किया, ठीक है। तो जैसे ही मैं अकाउंट प्लेस किया, यहाँ पे प्लेस हो गया। अब यहाँ पर अब जाके आप देखोगे ना अपने इसमें, ये आप देख सकते हो उनतीस तारीख को जो है एक ट्रेड आया N T P C buy C N C two, ठीक है। ये कौन सा अकाउंट है, ये यूज़र का अकाउंट है। यहाँ पर आप देख सकते हो ये जो यहाँ पर जो नेविगेटर में जो डेटा वो क्या है, और जो मास्टर का अकाउंट है वो ये अकाउंट है, ठीक है। यहाँ पर भी आप देखो ऑर्डर बुक में जाके तो आपको दिख रहा है N T P C buy two. तो इस तरीके से आपका ट्रेड जो है दूसरे अकाउंट्स में भी चला जाता है, तुरंत की तुरंत चला जाता है। जहाँ पर आप देख सकते हो पंद्रह बज के छब्बीस मिनट अड़तीस सेकंड पे आपका ट्रेड गया है, वहाँ पे भी पंद्रह बज के छब्बीस मिनट उनतालीस सेकंड पे आपका ट्रेड गया। सिर्फ एक, एक सेकंड का डिले आता है दोनों अकाउंट्स में, मास्टर और यूज़र्स के में, अदरवाइज़ कोई डिले नहीं आएगा, एकदम से क्विकली ट्रेड होगा। अब इस तरीके से आप चाहें तो दस, बीस, पचास, सौ जितने मर्जी अकाउंट इसमें जाके ऐड कर सकते हैं। आप चाहें तो Indicators को भी यूज़ कर सकते हैं, फ्रीबीज़ में जाके आप Indicators को यूज़ कर सकते हैं, चाहे आप मास्टर हैं चाहे आप यूज़र हैं, आप Indicators को इस्तेमाल कर सकते हैं। आप अगर यूज़र हो या मास्टर हो, आपको सेटिंग में जाके यहाँ पर ऑटोमेट योर स्ट्रेटजी वाले पे सेक्शन पे बाय पे क्लिक करना होगा। बाय पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर 500 का पेमेंट करना होगा, जो कि Bridge का पेमेंट है। MT4 अगर आप परचेज़ करना चाहते हैं हमसे तो MT4 भी परचेज़ कर सकते हैं, या फिर आप मार्केट में गूगल में सर्च करके MT4 के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो ये था कि किस तरीके से मैंने आपको बताया कि किस तरीके से हमारा प्लेटफॉर्म काम करता है, क्या-क्या चीज़ें हैं, और इसके अलावा और भी बहुत सारे इसमें फ़ीचर्स हैं जिनको मैं अभी एक्सप्लोर नहीं कर पाया इस वीडियो में, क्योंकि मुझे लगा कि ये काफ़ी लेंथी होगा। मैं one by one section by section की वीडियो की सीरीज़ आपके सामने लेके आऊँगा, जिसमें कि हर रोज़ मैं आपको किसी एक फ़ीचर के बारे में बताऊंगा कि वो किस तरीके से काम करता है।
ओवरव्यू देने के लिए ये वीडियो था, थोड़ा सा लेंथी हो गया दोस्तों, एडजस्ट कीजिएगा। अगली बार मैं वन बाय वन एक एक इनपुट्स के बारे में प्रॉपर वीडियो बना के आपके सामने प्रस्तुत करूंगा। तो चलिए दोस्तों, मिलता हूं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and happy trading.